हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina atharba channel पर आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, मेरे हरिद्वार से दिल्ली आ गया, दो तीन दिन पहले ही आया मैंने, और मेरा तबीयत में कोई ख़ास सुधार नहीं है और डॉक्टर को अभी तक ये नहीं पता चला मुझे क्या प्रॉब्लम है, पेट में क्या दिक्कत है, कोई डायग्नोसिस हुआ ही नहीं। डॉक्टर ने बोलता है आईबीएस का प्रॉब्लम, लेकिन आईबीएस की ट्रीटमेंट करके कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहा है। दिन ब दिन मेरा हालत बिगड़ते जा रहा है। पहले जितना भी ताकत था मेरे अंदर, जितना भी हिम्मत था, मैं आप लोग के साथ फ़ोन पे बात करती थी, वीडियो अपलोड करती थी, थोड़ा बहुत थकावट होता था, लेकिन मेरा वेट अभी थर्टी एट हो गया। फिफ्टी फोर से मेरा वेट थर्टी एट पे आ गया और इतना वीकनेस है। अभी मैं अपना घर पे भी नहीं हूँ, अभी मैं अपना दीदी के घर पे हूँ, क्योंकि मैं अभी उठ के ना खाना बना सकती हूँ, मैं बिल्कुल बेड रेस्ट पे ही हूँ। ना किसी का मैसेज का रिप्लाई देना मेरे लिए पॉसिबल है, ना किसी के साथ बात करना मेरे लिए पॉसिबल है। इसलिए पेरेंट्स, आप लोग मेरे लिए दुआ कीजिए, आप लोग इतना दुआ करिए जे मैं ठीक हो जाऊँ, फिर आप लोग के साथ मैं मिलूँ फ़ोन पे, यूट्यूब में। और आप लोग की दुआई जो है जो मुझे ठीक कर सकता है। तो आप लोग ऐसे प्यार देते रहिए और मेरे लिए दुआ करते रहिए, साथ साथ दिल से दुआ कीजिए, क्योंकि अगर मैं ठीक हो जाऊंगी तो काफ़ी सारे वीडियो मैं अपलोड करूंगी। मेरे पास अभी भी बहुत सारे वीडियो है जो मैंने अपलोड नहीं कर पाया। और अथर्वा को भी मेरे, मेरे मतलब माँ के बगैर अथर्वा भी जितना इम्प्रूवमेंट किया उसके आगे नहीं जा पाएगा। अथर्वा की भी माँ की ज़रूरत है। तो आप लोग की दुआई जो है शायद मुझे ठीक कर सकता है। अभी मैं दूसरा डॉक्टर के पास गया है, दिल्ली आके दूसरा डॉक्टर दिखाया, तो उन्होंने नौ नवंबर को, मतलब नवंबर के नाइन्थ को मेरे दोबारा फिर रिपोर्ट बनाएंगे, क्योंकि ग्यारह महीना पहले का रिपोर्ट है, उसमें कुछ प्रॉब्लम आया ही नहीं है। लेकिन दिन ब दिन जितना दिन जा रहा है, मेडिसिन खा के ऐसे नहीं है जो आज मैंने मेडिसिन खाया कल थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आया, ज़्यादा ना हो, थोड़ा सा आराम आया, ऐसे कुछ भी नहीं हो रहा है। दिन जितना जा रहा है उतना ही मैं कमज़ोर होते जा रही हूँ, उतना ही मेरा तबीयत दिन ब दिन बिगड़ते जा रहा है। और पेट में हमेशा मेरा दर्द रहता है और मतलब एक अजीब फीलिंग्स रहता है और इतना कमज़ोरी फील होता है, मुझे चलने का भी हिम्मत नहीं है। इसलिए मैं आप लोग के साथ ना वीडियो शेयर कर पा रही हूँ, ना किसी का फ़ोन पिक कर पा रही हूँ। तो सॉरी पेरेंट्स, आप लोग नाराज़ मतलब निराश मत होइए। फ़िलहाल मैं किसी का फ़ोन पिक नहीं कर पाऊँगी। अगर आपको लगे जे अब मैं फ़ोन पिक नहीं कर रही हूँ, नहीं, मेरे अंदर हिम्मत ही नहीं है किसी के साथ बैठ के पाँच मिनट बात करे। ऊपर से डॉक्टर ने भी मुझे मना कर दिया, ज़्यादा बातचीत करना ही नहीं दिन में, किसी के साथ ना नॉर्मली ज़्यादा बात करना है, ना किसी के साथ फ़ोन पे बात करना है। और स्क्रीन टाइम बिल्कुल ज़ीरो करने के लिए कहा है आप फ़िलहाल तो मैं इसलिए ना फ़ोन देखती हूँ ना मैं किसी के साथ बात करती हूँ, सिर्फ अथर्वा के पापा के साथ और मेरे मामी के साथ एक दो बात में ही मैं ख़त्म करती हूँ। वो भी दो दिन बाद बाद मेरे मामी के साथ मैं बात करती हूँ, अथर्वा के पापा के साथ रोज़ एक दो बात ही होता है, बाकी अथर्वा ही उसके पापा के साथ बात करता है। बस मेरे अंदर हिम्मत है ही नहीं। आप लोग दुआ कीजिए जो मेरा ये पता लग जाए नौ तारीख को जो मेरा रिपोर्ट होगा, कोलोनोस्कोपी होगा, एंडोस्कोपी होगा, फिर मोशन का दोबारा टेस्ट करना है, तो सब कुछ करके ये पता लग जाए जो मुझे क्या प्रॉब्लम है। तो मुझे ऐसे मतलब तबीयत ख़राब लगता है क्योंकि मेरा अंदर जो प्रॉब्लम है उसका मेडिसिन मुझे दिया ही नहीं गया, मतलब उसका मेडिसिन मेरे पेट में नहीं जा रहा है, तो मैं कैसे सुधर जाऊँ। अगर जिसको जो बीमारी होता है उसका सही मेडिसिन हो तो भी इंसान को धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होता है, इलाज ठीक हो तब भी इम्प्रूवमेंट होता है। तो अभी मैं नया डॉक्टर के पास गया है, वो मैंने काफ़ी जगह से मैंने पता किया है, पेट का डॉक्टर है, ट्वेंटी फाइव इयर्स की एक्सपीरियंस है। तो देखती हूँ उनके साथ अभी मुझे लाग के उनके साथ ही मैंने ये डिसाइड कर लिया अभी डॉक्टर नहीं बदलना है, उसके साथ ही मैं ट्रीटमेंट लूँगी। तो देखती हूँ भगवान अगर चाहे तो मैं ठीक हो जाऊँगी, पता नहीं ऊपर वाला की क्या मर्जी है, उनका मर्जी के बगैर तो कुछ एक पत्ता भी नहीं गिरता है। तो उनके मर्जी के अगर इंसान क्या चीज़ है तो जो वही चाहेगा वही होगा। तो आप लोग मेरे लिए सच्चा दिल से दुआ कीजिए जे मैं ठीक हो जाऊँ जल्दी से और आप लोग के साथ फिर मिलूँ मैं वीडियो के साथ, फ़ोन के साथ, मैसेज के साथ, आप लोग के साथ फिर मैं कांटेक्ट करूँ। तो बहुत ही परेशान हो गई मैं, अंदर से टूट गया है क्योंकि तबीयत इतना ख़राब है, मतलब मेरे अंदर हिम्मत ही नहीं है जो मैं चल के खाना बनाऊँ अथर्वा के लिए। तो आप लोग प्लीज़ दुआ करिए मैं जल्दी से जल्दी ठीक हो जाऊँ। अभी फ़िलहाल ब्लॉग चैनल पे अथर्वा खुद ही वीडियो देगा, मेरे से होगा नहीं है। और एक्टिविटी चैनल पे अभी मैं थोड़ा सा आराम आ जाए तो मैं कोशिश करूँगी आप लोग के साथ वीडियो शेयर करने के लिए, क्योंकि काफ़ी पेरेंट्स को मैसेज आता है उनके पास जे न्यू एक्टिविटी दे दीजिए। तो पेरेंट्स अभी मेरे में हिम्मत नहीं है एक्टिविटी के बारे में बात करना, अथर्वा के साथ बैठ के एक्टिविटी करना, बैठ के वीडियो बनाना, लेकिन मेरे अंदर वो ताकत रहा ही नहीं जो मैं पाँच मिनट किसी के साथ बात करूँ। इसलिए प्लीज़ मुझे फ़ोन करके भी कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि मैं किसी का फ़ोन पिक नहीं कर पाऊँगी। काफ़ी पेरेंट्स के साथ मेरा फ़ोन कांटेक्ट है, लेकिन मैं अभी किसी का फ़ोन पिक नहीं करती हूँ क्योंकि मुझ में हिम्मत ही नहीं है। और मेरा फ़ोन फ़िलहाल मेरे पास होता भी नहीं है क्योंकि मैं फ़ोन नहीं पिक कर पाऊँगी। इसलिए मैं अपना फ़ोन जो मेरा भाई है, जो मेरा यूट्यूब चैनल चलाता है, मैं उसके पास दे के रखा है, उसके पास ही फ़ोन रहता है। तो अभी मैं किसी के साथ बात नहीं कर सकती हूँ, तो सॉरी उसके लिए। तो आप लोग दुआ करेंगे मैं जल्दी से जल्दी ठीक हो जाऊँ, फिर पहले जैसे आप लोग को साथ टाइम दे पाऊँ। तो आज मैं यही बोलना चाहती हूँ, आप सबकी शायद दुआ ही मुझे ठीक कर सकता है, तो दुआ कीजिए मेरे लिए, मैं जल्दी ठीक हो जाऊँ। अथर्वा के लिए दुआ कीजिए जे अथर्वा को माँ उसको वापस ठीक ठाक पहले जैसे मिल जाए और अथर्वा भी आगे इम्प्रूवमेंट करे, क्योंकि अभी अथर्वा का एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम में भी अच्छा रिजल्ट नहीं कर पाया, क्योंकि इस इस साल में मैं अथर्वा को पढ़ाई भी नहीं करा पाया। अभी सात तारीख से सात नवंबर से फिर से उसका एग्ज़ाम शुरू है, कोई तैयारी नहीं कर पाया, क्योंकि मैं लेटे रहती हूँ, अथर्वा अपने आप क्या पढ़ता है क्या नहीं पढ़ता है। तो इतना अगर मेरे गाइड के बगैर अथर्वा एक कदम अभी भी पढ़ाई में नहीं चल सकता है। आप लोग दुआ कीजिए मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ, आप अथर्वा को भी टाइम दूँ और आप सबके बच्चे के लिए भी मैं न्यू न्यू एक्टिविटी आप सबके साथ शेयर करूँ, आप सबको भी फ़ायदा हो जाए। तो इसके लिए दिल से दुआ कीजिए मेरे लिए। तो आज यहाँ तक जब भी थोड़ा मुझे आराम आ जाए मैं आप लोग के साथ फिर वीडियो न्यू वीडियो लेके न्यू एक्टिविटी लेके आ जाऊँगी। तो आज यहाँ तक दुआ कीजिए दिल से। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत Thank You So Much. आप लोग मेरे लिए दुआ किया, आप लोग मुझे इतना प्यार करते हो, Thank You So Much. और वीडियो देखो, जब तक मैं वीडियो नहीं दे सकती हूँ, जो पुराना वीडियो है, जो Rina Atharba channel है, उसमें कम से कम थ्री हंड्रेड फिफ्टी एक्टिविटी है, हर एक प्रॉब्लम का एक्टिविटी है। Rina atharba बोल के सर्च मार के जो प्रॉब्लम आपका बच्चों में है वो देखिए और एक्टिविटी कराइए, आपका बच्चा भी ज़रूर इम्प्रूवमेंट करेगा। और आप लोग भी टाइम से खाना खाइए, टेंशन नहीं करिए, टाइम से सो जाइए और बच्चों के साथ खुशी खुशी काम कराइए, नहीं तो फिर आगे जाके हम जैसे पेरेंट्स का तबीयत ऐसे ही बिगड़ जाता है। इसलिए आप लोग भी खुश रहिए, बच्चों के साथ खुशी खुशी काम कराइए और बच्चे को खुश रखिए, तो जाके आपका बच्चा भी इम्प्रूवमेंट करेगा। तो आज यहाँ तक न्यू वीडियो लेके फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। अगर जब मैं ठीक नहीं होती हूँ तब वीडियो नहीं दे पाऊँगी, तो दुआ कीजिए जल्दी से आप लोग के साथ फिर मैं मिलूँ। तो आज यहाँ तक नेक्स्ट वीडियो लेके फिर मिलूँगी जब मैं ठीक हो जाऊँगी। Tata bye bye, thank You So Much.
Tata bye bye thank You So Much.